जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube चैनल में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे 4 मई और 5 मई 2023 के कुंभ राशिफल के बारे में। कुंभ राशि के लोगों के लिए ये दो दिन कैसे रहेंगे, इन दो दिनों में ग्रह नक्षत्रों की स्थिति क्या होगी, किस तरह के परिवर्तन इनके द्वारा आपको अपनी दिनचर्या में देखने को मिलेंगे, ग्रहों की स्थिति, उनसे होने वाला प्रभाव, आपके इन दो दिनों में क्या उपाय आप कर सकते हैं, किस तरह से चीज़ों को मैनेज कर सकते हैं, आप दुकान करते हैं, आप व्यापार करते हैं, आपकी नौकरी है, जिस भी काम से जुड़े हुए हैं उनमें किस तरह का प्रॉफिट आपको होगा या क्या सावधानी रखनी है, ये सब कुछ जानेंगे। इसीलिए वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब भी कर लें और जुड़ जाएं चैनल के साथ। यहाँ आपको समय समय पर सभी जानकारियां मिलती रहती हैं। तो 4 मई और 5 मई की बात कर रहे हैं। पहले इन दो दिनों के तिथि नक्षत्र के बारे में जान लेते हैं। अब 4 मई जो है ये गुरुवार का तो दिन है और शुक्ल पक्ष की चतुर्दशी तिथि है। चित्रा नक्षत्र रहेगा इस दिन और वज्र नाम का योग सुबह साढ़े दस बजे तक है। उसके बाद सिद्धि नाम का योग बनेगा। सिद्धि नाम का जो योग होता है इसके स्वामी भगवान गणेश होते हैं, तो बहुत ही ज्यादा शुभ योग ये माना जाता है। अब चंद्रमा इस दिन सुबह नौ बजकर बीस मिनट पर तुला राशि में प्रवेश कर जाएंगे। केतु वहां पहले से विराजमान है। केतु के साथ चंद्र की युति हो जाएगी। सूर्य तो मेष राशि भरणी नक्षत्र में बैठे हैं और रवि योग भी इस दिन बनेगा। अभिजीत मुहूर्त होगा सुबह ग्यारह बजकर इक्यावन मिनट से दोपहर बारह बजकर पैंतालीस मिनट तक। अब 5 मई का दिन बहुत महत्वपूर्ण दिन है। पहला तो ये बुद्ध पूर्णिमा का दिन है, जो बहुत ही शुभ दिन माना जाता है। बुद्ध पूर्णिमा का दिन उपायों के लिए तो शुभ है ही, साथ में पूर्णिमा का दिन माँ लक्ष्मी को भी समर्पित होता है और इसलिए भी ये विशेष है क्योंकि इस दिन इस वर्ष का पहला चंद्र ग्रहण भी होने वाला है, जो कि पूर्णिमा इस बुद्ध पूर्णिमा के दिन है। स्वाति नक्षत्र रहेगा, सिद्धि नाम का योग और व्यतिपात नाम का योग बनेगा। इसके अलावा चंद्रमा तो तुला राशि में विराजमान है ही और सूर्य मेष राशि भरणी नक्षत्र में है और अभिजीत मुहूर्त सुबह ग्यारह बजकर बावन मिनट से दोपहर बारह बजकर पैंतालीस मिनट तक है। लेकिन जो चंद्र ग्रहण है वो रात्रि में होगा। तो ये हो गई हमारी ग्रहों की स्थिति। चलिए अब जानते हैं इन्हीं के आधार पर किस तरह से आपका दिन रहेगा। पहले 4 मई के बारे में हम बात करेंगे। तो स्वास्थ्य अगर 4 मई के बारे में हम देखें तो स्वास्थ्य आपका अच्छा है। जो भी दिक्कतें चल रही थी, छोटी बड़ी जो भी थी, उनमें आपको राहत देखने को मिलेगी और आप एनर्जेटिक खुद को महसूस करेंगे। आज आपके जो भी काम हैं, जो आपने काम सोच कर रखे हैं, तो वो आपके मन मुताबिक पूरे होंगे। आप नौकरी करते हैं, व्यापार करते हैं या आप दुकानदारी करते हैं, आप अच्छे से अपने काम पर जाएंगे। सुबह की शुरुआत आपकी बहुत अच्छे तरीके से होगी और अपने कामकाज में भी आपका मन लगेगा। देखिए, काम में मन लगना बहुत ज़रूरी है। काम में मन नहीं लगता है तो मन में कुचाट लगी रहती है, आप काम पर नहीं जा पाते हैं और ना ही वहाँ एनर्जी आपकी बरकरार रहती है। तो ऐसा नहीं है, एनर्जी आपके अंदर होगी, काम में मन भी लगेगा और इस राशि के जो लोग राजनीति के क्षेत्र से जुड़े हुए हैं किसी न किसी तरह की, देखिए राजनीति का मतलब बड़ी राजनीति ही नहीं कि आप आ, कोई एमएलए की ही तैयारी कर रहे हैं, आप छोटे से स्तर से शुरू करते हैं तो जहां भी जिस स्तर पर भी आप हैं और राजनीति के क्षेत्र से जुड़े हैं तो आपके लिए अच्छे योग हैं। आप लोगों तक अपनी बात पहुंचाएं या अपने आप को लोगों तक पहुंचा सकते हैं और कुछ ना कुछ कामयाबी पाने के लिए आज आगे बढ़ते हुए आप दिखाई देंगे। आज आपकी जो फाइनेंशियल कंडीशन है वो अच्छी रहेगी, यानी कोई ऐसी दिक्कत नहीं होगी मन में ये चीज़ें चलती रहें, पैसा नहीं है, पैसा नहीं है, क्या होगा क्या होगा, इन चीज़ों से बाहर आज आप निकल कर सोचेंगे, कुछ अच्छी चीज़ें भी करना चाहेंगे। और रोज़गार के मामले में भी किसी से सलाह आप ले सकते हैं। थोड़ा सा भी अगर आपको दुविधा है किसी भी चीज़ में, रोज़गार के मामले में, चाहे नौकरी में हो, व्यापार कर रहे हैं उसमें हो, नया स्टार्टअप शुरू करना चाहते हो उसमें हो, तो जिसकी भी सलाह की आवश्यकता है आप सलाह ले सकते हैं, जो आपके लिए काफ़ी फ़ायदेमंद रही। कई बार हम सोचते हैं सलाह लें या ना लें, ये दुविधा, और कुंभ राशि के लोगों में भी दुविधा देखने को मिलती है, तो बिल्कुल नहीं, इसमें आपका कोई घाटा नहीं है। कुछ सीखने को जहाँ से मिलता है उसे ज़रूर सीखें। किसी व्यक्ति से नए प्रोजेक्ट के बारे में बात हो सकती है जो आपने सोच के रखा हो, तो नए प्रोजेक्ट के बारे में बात हो सकती है। आज आपके मन में बहुत से नए विचार भी आएंगे और जो भी आपके मन में नए विचार आते हैं ना, उनको दूसरों के साथ शेयर करें या फिर उनको जीवन साथी के साथ शेयर करें। जीवन साथी नहीं है तो उनको शेयर ज़रूर करें। विचार आए हैं उन पर आप थोड़ा सा दूसरों के साथ शेयर करेंगे तो चीज़ें और ज़्यादा बेहतर तरीके से समझ में आएंगी। दोस्तों के साथ अच्छा संबंध रहेगा। लव लाइफ में भी आज खुशियाँ आने का दिन है और लव लाइफ भी आपकी अच्छी रहेगी। इसके अलावा आपका जो वक्त है ना वो हंसी खुशी और सुकून से भरा होगा। और माता पिता इनकी सेहत थोड़ी ज़रूर प्रभावित हो सकती है, तो उनकी सेहत का ध्यान रखें। कोई भी प्रॉब्लम है, चिकित्सक के अभी तक नहीं पहुंचे हैं तो ज़रूर जाएं। इससे पहले कि आर्थिक स्थिति, स्वास्थ्य स्थिति थोड़ा सा परेशान कर दे, तो उसके लिए ध्यान रखें। बाकी आज दिन के उत्तरार्ध का जो समय होगा ना, उसमें अचानक से कोई ऐसी न्यूज़ आ सकती है जो परिवार के लिए खुशी का कारण बन जाए। और ये खुशी ज़रूरी नहीं पैसों से जुड़ी हुई हो, खुशियाँ कई तरह की होती हैं, पैसे वाली खुशी भी है, लेकिन जब आपके परिवार में पारिवारिक खुशियाँ आती हैं तो भी आपके लिए बहुत ही अच्छा दिन ये हो जाएगा। आज दूसरों को ऐसा काम करने के लिए बिल्कुल बाध्य ना करें, बिल्कुल भी प्रेरित ना करें, प्रेरित नहीं, जवाब ना डालें जो आप खुद नहीं कर सकते। आप खुद नहीं करना चाहते हैं तो दूसरों से भी कोशिश ना करें कि ज़बरदस्ती उनसे काम कराएं, इस चीज़ का ध्यान रखें। बाकी प्रेम जीवन के मामले में और पारिवारिक जीवन के मामले में तो आज का दिन बहुत ही ज़्यादा उपयुक्त रहने वाला है। अब बात करते हैं 5 मई के बारे में। 5 मई का दिन पूर्णिमा का दिन है, बुद्ध पूर्णिमा का दिन है और साथ में चंद्र ग्रहण भी है। रात्रि में चंद्र ग्रहण है जो कि लगभग साढ़े आठ बजे के आसपास शुरू होगा। हालांकि ये चंद्र ग्रहण भारत में नहीं दिखेगा, लेकिन आपको उपाय ज़रूर करने चाहिए। मैं राशिफल के पहले बात करूं, राशि आपकी क्या कहती है इस दिन 5 मई के दिन। तो इस दिन ऑफिस में आपको कोई ऐसा काम दिया जा सकता है जिसे करने में आप बहुत इंटरेस्टेड थे और बहुत इंटरेस्ट के साथ आप काम करेंगे। और जब भी आप किसी काम को इंटरेस्ट के साथ करते हैं तो वो आपका बड़े अच्छे से होता है और उसमें आपको सफलता भी मिलती है। आमदनी में आज बढ़ोतरी होने का दिन है। इस के साथ ही आपके जो राशि के जो छात्र हैं उनको भी आज कुछ ज़्यादा रुचि हो सकती है अपने सब्जेक्ट्स को लेकर, तो उनका मन भी पढ़ाई में लगा रहेगा, तो बहुत अच्छी बात है ये। दोस्तों के साथ आप किसी की मदद करने के लिए तैयार रह सकते हैं। और इस राशि के जो बिजनेस करने वाले जातक हैं आज उनको कुछ नए अनुभव देखने को मिलेंगे। जीवन साथी के साथ अच्छा रिश्तों में तालमेल बना रहेगा। माता पिता का आशीर्वाद लेकर आप अपने दिन की शुरुआत करते हैं तो रिश्ते भी बेहतर होंगे, उनके आशीर्वाद से आपका काम भी बनेगा। भाई बहन के साथ बॉन्डिंग अच्छी रहेगी, अपने रिलेशंस को आप मजबूत कर पाएंगे। लव रिलेशन भी अच्छा दिख रहा है। आज रोमांस का भरपूर दिन रहेगा। आज आप अपने पार्टनर को प्राथमिकता देंगे और किसी तरह का कोई गिफ्ट भी उनको दे सकते हैं। आ, कोई ना कोई गिफ्ट आज आप उनको ज़रूर दे सकते हैं जो अच्छा रहेगा। बाकी व्यापार करते हैं, नौकरी करते हैं, दुकानदारी करते हैं तो अच्छी स्थितियां बनी रहेंगी वहाँ। और कुछ लोगों के लिए आज देखिए भविष्य के कुछ सुनहरे रास्ते भी खुल सकते हैं। सुनहरे रास्ते यानी कोई ऐसी अपॉर्चुनिटी मिल सकती है जो वाकई में आप अगर आप उस अपॉर्चुनिटी को सोच समझ कर लेते हैं तो वो आपके लिए सुनहरे रास्ते खुलते और भविष्य की शुरुआत आपके लिए हो जाए। तो समय सुबह आपको ज़रूर इस पर ट्राई करना चाहिए, ज़रूर आपको इसके लिए आगे आना चाहिए। अब यहाँ जैसे कि मैंने कहा चंद्र ग्रहण है, चंद्र ग्रहण दिखाई नहीं देगा, सूतक काल नहीं लगेगा, लेकिन उसके उपाय आप कर सकते हैं। अपने इष्ट मंत्र का जप करें जब चंद्र ग्रहण का समय हो, उस समय बहुत महत्वपूर्ण होता है अपने इष्ट देव का मंत्र का जप करना, या फिर चंद्रदेव के मंत्र का ही आप जप कर सकते हैं। बाकी आप क्या उपाय कर सकते हैं ये मैं आपको आगे आने वाली वीडियोज़ में बताने वाली हूँ। फिलहाल इतना ही। चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो कैसी लगी कमेंट करके बताएं।